सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, आज हम अपनी हिंदी की कक्षा में vakye banao करेंगे। बच्चों, यहाँ पर हमें कुछ क्रिया शब्द दिए गए हैं। हमें उन क्रिया शब्दों का प्रयोग करते हुए vakye बनाने हैं। चलिए बच्चों, अब हम शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, सबसे पहला शब्द है बोलना। बच्चों, अब हमें बोलना शब्द का प्रयोग करते हुए एक vakye बनाना है, अर्थात हमारे द्वारा बनाए गए vakye में बोलना शब्द का प्रयोग होना चाहिए। तो चलिए बच्चों, अब हम vakye बनाते हैं। बोलना, हमें सदा सच बोलना चाहिए। बच्चों, यहाँ पर आप इस vakye से अलग भी कोई और vakye बना सकते हैं, परंतु आपको ध्यान रखना होगा कि आपके द्वारा बनाया गया vakye पूर्ण रूप से शुद्ध हो। चलिए बच्चों, अब हम दूसरा शब्द देखते हैं। दूसरा शब्द है उठना। बच्चों, अब आप कोशिश कीजिए उठना शब्द का प्रयोग करते हुए एक vakye बनाने की। शाबाश बच्चों, हम लिख सकते हैं कि हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए। बच्चों, इसके स्थान पर हम यह भी लिख सकते हैं, मैं सुबह जल्दी उठता हूँ, या फिर सुबह जल्दी उठना एक अच्छी आदत है। चलिए बच्चों, अब हम तीसरा शब्द देखते हैं। बच्चों, तीसरा शब्द है गाना, और हमें गाना शब्द का प्रयोग करते हुए एक vakye बनाना है। तो बच्चों, यहाँ पर हम vakye बनाएंगे, राम गाना गाता है। बच्चों, इसके स्थान पर हम लिख सकते हैं, मुझे गाना आता है, या फिर मुझे गाना गाना अच्छा लगता है।
आइए बच्चों, अब हम चौथा शब्द देखते हैं। चौथा शब्द है बैठना। बच्चों, अब आपको बैठना शब्द का प्रयोग करते हुए एक वाक्य बनाना है। तो बच्चों, यहाँ पर हम वाक्य बनाएंगे, मैं बगीचे में बैठकर पढ़ने लगी। बच्चों, हम यहाँ पर यह वाक्य भी बना सकते हैं कि मुझे बगीचे में अकेले बैठना अच्छा लगता है, या फिर मैं अकेले बैठकर ही पढ़ती हूँ। आशा है आप सभी को वाक्य बनाने आ गए होंगे। धन्यवाद बच्चों।